Welcome back to my YouTube channel World Literature. आज जो राइटर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है Martin Heidegger. इनके aesthetic theory and art, इसको हम डिस्कस करेंगे। इनके क्या कॉन्सेप्ट्स थे आर्ट को लेकर, aesthetic theory को लेकर क्या कॉन्सेप्ट थे, इन सब चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। इन्होंने ट्रेडिशनल एस्थेटिक जो थ्योरी थी उसको जो है वो चैलेंज किया है मार्टिन ने। अगर हम लोग मार्टिन की बात करें तो ये फिलोसफर थे और इनकी जो बर्थ है वो हुई थी 26 सितंबर 1889 में। इनकी डेथ हुई थी 26 मई 1976 में। जर्मन फिलोसफर थे और इनका जो कंट्रीब्यूशन है phenomenology में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर्मेन्यूटिक्स में इंपॉर्टेंट है एंड existentialism. सबसे पहले phenomenology के स्ट्रक्चर क्या है, कोई चीज़ एग्जिस्ट कर रही है उसका पैटर्न क्या है, उन सब चीज़ों को डिस्कस किया जाता है इसमें। हर्मेन्यूटिक्स के अंदर हम लोग डिफरेंट इंटरप्रिटेशन करते हैं डिफरेंट टेक्स्ट की, लिटरेचर की, आर्ट की, किसी भी चीज़ की जो है वो हमने इंटरप्रिटेशन करनी है। और existentialism, existentialism होता है कि कोई भी ह्यूमन बीइंग है उसकी एग्जिस्टेंस का मीनिंग क्या है, पर्पस क्या है, एम क्या है, हम इन सब चीज़ों को इसके अंदर स्टडी करते हैं। तो ये जो तीनों ब्रांचेस थी, phenomenology, हर्मेन्यूटिक्स एंड existentialism, इसके अंदर इनका मेजर कंट्रीब्यूशन है और ट्वेंटी सेंचुरी में मोस्ट इन्फ्लुएंशियल फिलोसफर्स में इनको कंसीडर किया जाता है मार्टिन। स्टार्ट में बताया कि हमने जो है वो ट्रेडिशनल जो aesthetic theory थी हमने उसको यहाँ पे चैलेंज करना है, क्योंकि मार्टिन ने चैलेंज किया है, क्योंकि इन्होंने जो ट्रेडिशनल aesthetic theory थी उसको क्रिटिक किया है। अब वो क्रिटिक किस तरह से किया है, जैसे कि हमें पता है aesthetic theory होता क्या है, जिसके अंदर हम लोग ब्यूटी को स्टडी करते हैं, कोई भी आर्ट है उसको स्टडी करते हैं और उसका जो स्ट्रक्चर है हर चीज़ उसको हम लोग aesthetic theory के अंदर डिस्कस करते हैं। और जब हम लोग art aesthetic theory पढ़ रहे हैं तो आपने अपने माइंड को थोड़ा सा ओपन रखना है इस हवाले से, क्योंकि आर्ट को जस्ट आपने पेंटिंग से कंसीडर नहीं करना, या फिर आपने ये नहीं कहना है कि सिर्फ पेंटिंग जो है वो एक आर्ट है। लिटरेचर भी आर्ट में कंसीडर होगा, म्यूज़िक भी होगा, एवरीथिंग जो हमारी सोसाइटी का पार्ट है जिससे जो है वो हमारी सोसाइटी जो है उस इम्पैक्ट होता है जिस भी चीज़ का, तो उसको हम आर्ट में कंसीडर करते हैं। तो मार्टिन ने जैसे कि aesthetic theory को जो है वो यहाँ पर चैलेंज किया है, तो इनका एक ऐसे आया था the origin of the work of art 1935 में। ये बहुत इनका इंपॉर्टेंट वर्क है aesthetic theory के हवाले से या फिर आर्ट के हवाले से, जब हम आर्ट को स्टडी करते हैं, क्योंकि इन्होंने अपने न्यू आइडियाज़ दिए हैं आर्ट के हवाले से और इन्होंने आर्ट का जो ओरिजिन हुआ था उस चीज़ को इसमें डिस्कस किया है। एक्चुअली में इसके अंदर इन्होंने कॉम्प्लेक्स एनालिसिस किया है आर्ट्स की नेचर का, कि जो आर्ट होता है उसकी नेचर क्या है और जो ह्यूमन एग्जिस्टेंस है उसमें आर्ट का क्या रोल है। मीन्स कि हमारी जो रेगुलर लाइफ है इसके अंदर आर्ट का क्या रोल है, इस चीज़ को जो है वो इन्होंने इसमें डिस्कस किया है। मार्टिन का जो आर्ट के हवाले से कॉन्सेप्ट है वो ट्रेडिशनल एस्थेटिक्स से थोड़ा सा डिफरेंट है। ट्रेडिशनल एस्थेटिक्स के अंदर ब्यूटी को जो है वो सिर्फ प्रेज किया जाता था, मीन्स के ब्यूटी की तारीफ़ की जाती थी, आर्ट की जो है वो तारीफ़ की जाती थी। बट इन्होंने ब्यूटी पे भी फोकस किया, फॉर्म पे भी फोकस किया और जो सेंसरी एक्सपीरियंस है किसी भी आर्ट का उस पर फोकस किया। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या हुआ कि जो मार्टिन का आर्ट है वो कहता है कि ट्रुथ जो है वो कहाँ से क्रिएट होता है, वो आर्ट के थ्रू होता है। कहते हैं कि आर्ट का सिर्फ पर्पस ब्यूटी नहीं होता, उसका पर्पस ये भी है कि वो हमारे सामने जो है वो ट्रुथ को लेके आता है। और ये इनकी बड़ी फिलोसफिकल एक बात है कि किस तरह से कोई चीज़ जो है वो एग्जिस्ट कर रही है, उसका होना और उस चीज़ की नेचर क्या है, उन दोनों चीज़ों का उसके पीछे बिहाइंड ट्रुथ क्या है, उसको इन्होंने डिस्कस किया है। और जो ट्रेडिशनल वाले थे वो सिर्फ आर्ट को एज अ ब्यूटी लेते थे, वो सिर्फ उसकी तारीफ़ करते थे कि किस तरह उसको ब्यूटीफाई किया जाए, फर्दर से फर्दर उसमें ये कैटेगरीज ढूंढते रहते थे। लेकिन मार्टिन ने जो है वो आर्ट को एज अ ब्यूटी भी लिया है और मार्टिन कहते हैं कि जो आर्ट है उसके थ्रू जो है वो हम लोग किसी भी चीज़ का ट्रुथ जान सकते हैं कि किसी भी चीज़ की हकीकत क्या है, उसका सच क्या है, हम जो है वो आर्ट के थ्रू जो है वो ये चीज़ जान सकते हैं। मार्टिन की इस एस्थेटिक थ्योरी का हम जो है ना कुछ की एस्पेक्ट्स को उनको डिटेल एनालिसिस कर लेते हैं। सबसे पहला जो इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया है वो है art as a revelation of truth, के आर्ट के थ्रू जो है वो हम किसी भी चीज़ का जो है वो सच जो है वो जान सकते हैं। क्या कहते हैं मार्टिन? कहते हैं कि किसी भी आर्ट का जो एसेंस है, मीन्स के आर्ट का जो मीनिंग है, उसका जो होना है किसी भी आर्ट का, उसके अंदर ये एबिलिटी होती है कि वो ट्रुथ को रिवील कर सके। मीन्स के किसी भी चीज़ का ट्रुथ है, कोई भी आर्ट हो गया, कोई पेंटिंग हो गई जो कि किसी हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट किसी चीज़ का बता दे, हिस्ट्री बता दे, किसी हमें किंग के बारे में बता दे, मीन्स के कोई भी ऐसा आर्ट जो किसी ट्रुथ को हमारे सामने रिवील करे वो एक्चुअली में आर्ट होता है। और इसकी जो ये रेवलेशन होती है ना, ये साइंटिफिक नहीं होती, मीन्स कि ये कोई स्पेशल इसमें चीज़ नहीं है कि कोई साइंटिफिक ही होगी, ये कोई फिलोसफिकल ट्रुथ भी हो सकता है या फिर कोई ऐसा ट्रुथ भी हो सकता है जो हमें ये बताए कि हमारी जो एग्जिस्टेंस है वो इस वर्ल्ड में कैसे आई, हम कैसा कैसे जो है वो पैदा हुए और जो इस दुनिया में हर चीज़ है वो कैसे जो है वो बनाई गई है। और इसके बाद कहते हैं कि आर्ट जो है ना वो हमारे ऊपर डिस्क्लोज करता है कि जो चीज़ें इस दुनिया में एग्जिस्ट कर रही हैं वो कैसे बनी हैं। अगर आर्ट ये नहीं करता है तो ये सारा जो ट्रुथ है ये हमसे हिडन रहेगा, हम जो है ये सच कभी भी जान नहीं पाएंगे कि एक्चुअली में क्या है। तो अकॉर्डिंग टू मार्टिन जो आर्ट है वो सिर्फ ब्यूटिफाई करने का नाम नहीं है किसी भी चीज़ को, आर्ट जो है वो ट्रुथ को भी रिवील करता है। कॉन्सेप्ट दिया है वो है द वर्क ऑफ आर्ट का। इस टर्म को इन्होंने यूज़ किया है। कहते हैं कि जो कोई भी आर्ट होता है ना वो सिर्फ फिजिकल नहीं होता, वो फिजिकल ऑब्जेक्ट भी हो सकता है और फिजिकल ऑब्जेक्ट नहीं भी हो सकता है। अभी जो आर्ट है इस ये वो होता है कि कोई भी चीज़ है जैसे कि वर्ल्ड है और उसका जो ऑब्जर्वर है, जैसे कि आर्टिस्ट हम कह सकते हैं, आर्टिस्ट वर्ल्ड को किस तरह से ऑब्जर्व कर रहा है, वहाँ से किस तरह से कॉन्सेप्ट ले रहा है, आइडिया ले रहा है, देन उसको वो एक पेंट कर रहा है, उसको आर्ट को क्रिएट कर रहा है। कहते हैं कि इन दोनों का आपस में जो डायनामिक ये रिलेशनशिप है ना, उसको भी हम आर्ट में कंसीडर करते हैं। फर्दर इन्होंने इसी concept the work of art को एग्जांपल दे के थोड़ा सा समझाया है। बताते हैं कि जैसे कि कोई भी ग्रीक टेम्पल है, जैसे कि वो टेम्पल बना हुआ है, अब उसके अंदर जो आर्ट यूज़ किया गया है, मतलब उसको जैसे बनाया गया है, उसके अंदर हमें कल्चर भी मिलेगा, रिलीजियस बिलीफ्स भी मिलेंगे, उसका हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट भी मिलेगा। मीन्स के उसमें फिजिकल चीज़ें भी हैं, जैसे कि वो फिजिकली हमें नज़र आ रहा है, और उसके अंदर फिजिकल चीज़ें भी नहीं हैं, जैसे कि कल्चर हो गया, वो फिजिकल तो नहीं हमें शो करवाया जा रहा, लेकिन हमारा कुछ बिलीफ है उसके साथ, हमारे रिलीजियस बिलीव्स हैं जो कि उस टेम्पल से एसोसिएटेड हैं, उसकी कोई हिस्ट्री है। अब हिस्ट्री ऊपर लिखी तो नहीं होगी कि फिजिकल ये इसकी हिस्ट्री है, बट हमारे माइंड में जो फिजिकल वो चीज़ नहीं है, लेकिन हमारे माइंड में उसके बारे में नॉलेज है। मीन्स के आर्ट जो है वो फिजिकल भी हो सकता है और आर्ट जो है वो दूसरी फॉर्म में भी हो सकता है। तो इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन होता है उसको द वर्क ऑफ आर्ट इन्होंने कहा है। कॉन्सेप्ट दिया है वो है the ontology of the art work. Ontology क्या होता है? ऑन्टोलॉजी होता है किसी भी चीज़ के होने की वजह या फिर बीइंग जिसको कहा जाता है, कि कोई भी चीज़ है क्यों और उसके होने की वजह क्या है, या फिर किसी चीज़ का होना, इनके किसी चीज़ की प्रेसेंस जो है वो उसको जो है वो ऑन्टोलॉजी कहा जाता है। The ontology of the art work, हमने आर्ट वर्क की ऑन्टोलॉजी को अब हमने इसमें डिस्कस करना है। क्या कहते हैं मार्टिन इसके अंदर? कहते हैं कि आर्ट वर्क का जो मूड ऑफ बीइंग है, कि मतलब कि वो किस फॉर्म में पाया जाता है, अब इसमें हम वो डिस्कस करते हैं। ऑफ बीइंग में हम डिस्कस करते हैं कि जो आर्ट है वो जो बाकी जितनी भी चीज़ें पाई जाती हैं हमारी वर्ल्ड में, हमारी सोसाइटी में, हमारे सराउंडिंग में, उन सबसे वो डिफरेंट होता है। वो डिफरेंट इस तरह से होता है कि जो आर्ट होता है वो अपनी प्रेजेंस जो है ना वो शो करवाता है, और हमारे सामने आर्ट के थ्रू कोई ऐसी चीज़ आती है जो कि टेंजिबल होती है, इनके जो सॉलिड हो, जिसको हम टच करके फील कर सकते हैं, और इम्पैक्टफुल होती है जो हम पर असर रखती है। तो आर्ट क्या है? आर्ट एक मूड ऑफ बीइंग है कि आर्ट जो है वो किस फॉर्म में पाया जाता है, आर्ट की टाइप क्या है, आर्ट को जो है वो हम लोग टच कर सकते हैं, उसका असर होता है हमें उसको देखकर, तो जो आर्ट है वो इस टाइप का होता है। कॉन्सेप्ट दिया है दी आर्टिस्ट रोल, कि जो आर्ट को बनाने वाला है आर्टिस्ट, उसका रोल क्या होता है आर्ट में। अब जैसे कि आर्टिस्ट होता है, उसने आर्ट को बनाया है, उसने अपनी इमेजिनेशन को पेंट किया है। अब ये जो उसकी क्रिएशन का प्रोसेस था, उसका सिर्फ ये काम नहीं था कि उसने आर्ट को बना दिया, उसने उसको बहुत अच्छे से ब्यूटीफाई कर दिया, हमारे पास एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा आर्ट का कोई भी पीस आ गया है। उसने जो है वो हमारे सामने truth भी रिवील करना है। आर्टिस्ट का ये पर्पस भी होता है, बनाने का उसका पर्पस रिवील करना होता है, सिर्फ ये नहीं कि उसने जो बनाया है उसको अपनी फॉर्म जो है वो उसके ऊपर जो है वो उसने इम्प्लीमेंट कर दिया आर्ट पे, आर्टिस्ट ने जो है वो अपना पूरा काम किया, अपने जो उसने आर्ट भी बनाया है और उसने अपना truth भी दिखाया है। तो एक्चुअली में मार्टिन की ये जो aesthetic theory थी, क्योंकि मैंने आपको स्टार्ट में बताया इन्होंने क्रिटिक किया है जो ट्रेडिशनल aesthetic theory थी और इन्होंने न्यू फॉर्म बताई है, मॉडर्न आर्ट जो है उसको जो है वो डिस्कस किया है। नेक्स्ट पॉइंट है आर्ट एंड हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट। अब हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट मीन्स कि किसी भी चीज़ का बैकग्राउंड क्या है। अब आर्ट जो है वो हमें ये भी बताता है कि आर्ट जो होता है ना वो अपने हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट के साथ लिंक्ड होता है। आर्ट वर्क जो होता है वो सिर्फ उसी टाइम के बारे में हमें नहीं ये बता रहे होते जिस टाइम में इसको बनाया गया होता है। जो आर्ट होता है वो हमें उस इरा के बारे में बताता है जिस इरा से वो बिलोंग करता है, उसकी कंप्लीट हिस्ट्री क्या है और उसका नॉलेज क्या है, हमें आर्ट के थ्रू ये भी पता चलता है। मार्टिन के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स जिनको आज हमने डिस्कस किया है। आई होप कि आपको ये कॉन्सेप्ट जो है वो समझ आ गए होंगे। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो आप कमेंट में मेंशन कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my channel.